एक बेस्ट टेनिस बैट खरीदने के लिए विजिट कीजिए Tennisbats.com, जहां पे मिलेंगे आपको बेस्ट डिस्काउंट और फ्री डिलीवरी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम तुषार। तो आज के इस बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि बैट को हम टो गार्ड कैसे लगाएंगे। तो अभी आपके सामने ये चार बैट्स हैं। तो डबल ए और की दो हार्ड टेनिस बैट है और दो ये जो बैट है ये हमारे आर्मी एडिशन की सॉफ्ट टेनिस बैट है। तो ये एक स्पेशल रिक्वेस्ट था एक सर का, तो उनके लिए ये मैं सॉफ्ट टेनिस की आर्मी एडिशन बैट मैं बना रहा हूँ। तो इन चारों को अभी टो गार्ड मुझे लगाना है क्योंकि ये दोनों तो अभी इंदौर के लिए ये बैट निकलने वाली है और ये जो दो बैट्स है इसका मैंने ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया है। तो ये बैट अभी अवेलेबल है सेलिंग के लिए। तो आप हमारे कैटलॉग सेक्शन में जाइए, व्हाट्सअप करने के बाद जब भी आप कैटलॉग के आइकॉन को क्लिक करेंगे तभी वहाँ पे आपको ये दोनों बैट बाय नाउ में आपको दिखाई देगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वेबसाइट Tennisbats.com पे भी विजिट कीजिए। अभी बैट को टो गार्ड लगाने के लिए हमें सबसे पहले कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो ये अभी कुछ चीज़ें हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपको तो हार्डवेयर की दुकान से आपको ख़रीदना है ये फेविकॉल का हीटेक्स। तो ये छोटी डब्बी है हीटेक्स की, तो ये 90 से 95 रुपीज़ में ये आती है। तो इसका जो एमएल है वो यहाँ पे पीछे लिखा हुआ रहता है, तो सारा यहाँ पे डिटेल्स लिखा हुआ रहता है और इससे बड़ी भी आती है। अभी एक बात मैं आपको बता दूं कि जब भी आप ये हीटेक्स को ओपन करेंगे तभी आपको इसको तुरंत ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने इसका ढक्कन लगा भी दिया तभी बहुत हल्की इसमें एयर जाएगी और ये जल्दी सूख जाएगा। तो जब भी आप इसको ओपन करेंगे तभी आपको ये देखना है कि आप इसको पूरा यूज़ कर लें। दूसरी बात, आपको सीज़र की ज़रूरत होती है क्योंकि जब भी आप कट करेंगे यहाँ से तो आपको सीज़र की ज़रूरत होगी। अभी बॉटम सॉल्यूशन करने से पहले सबसे तीन इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ। जब भी आप ये फेविकॉल का हीटेक्स जब भी आप इसको लगाएंगे तभी आपको ये श्योर करना है कि आपके पास ये कोकोनट ऑयल हो। तो ये आपको पहले हाथ में लगा लेना है, इसके बाद में आपको काम की शुरुआत करनी है। क्योंकि अगर ये जो हीटेक्स है ये अगर आपके हाथ में लग गया तो बहुत मुश्किल से ये निकलेगा और आपकी जो स्किन है वो ख़राब भी हो सकती है। तो मैं कभी नहीं चाहूँगा कि आप ऐसे कुछ काम करें। बहुत सारे मैंने आज जो बैट को जो टो गार्ड अभी ये लगा रहे हैं उनका मैंने देखा कि वो डायरेक्टली हाथ से उंगली से वो लगा दे लगा रहे हैं, लेकिन वो एक अच्छा तरीका नहीं है। तो उसके लिए बहुत ही एक सिंपल तरीका है, आप ये जो ऑयल है, कोकोनट ऑयल है, वो आप हाथों को लगाइए। तो अभी चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको ये काम कैसे शुरुआत करना है। और मैं आपको ये डबल ब्लेड हमारी double A warrior pro edition की बैट को आपको मैं टो गार्ड लगा के दिखाऊंगा। तो ये देखिए, ये आपको पूरी तरह से आपको ये ऑयल लगा लेना है यहाँ से। इसके बाद में अभी ये एक नया डब्बा है इस हिटेक्स का, तो मेरे पास ये ओपनर है, तो इससे मैं अभी ओपन करूँगा। ये देखिए, ये देखिए, ये बहुत ही लाइट लिक्विड होता है और जैसा आप इसमें ड्राई वाला हाथ डालेंगे तभी ये तुरंत आपके हाथों को चिपक जाएगा। तो इसको मैं अभी थोड़ा बंद रखता हूँ। इसके बाद में आपको ये एक स्टिक लेना है। ये आपको फर्नीचर वाले दुकान से आपको कहीं से भी ये ऐसे एक स्टिक मिल जाएगी। अभी इस साइड में आप देख रहे हैं कि यही हिटेक्स जो है वो थोड़ा-थोड़ा करके जब भी मेरा मेरा का, काम ख़त्म हो गया तभी ये थोड़ा-थोड़ा रह के अभी इतना हो गया है। लेकिन इसका एक और एक मेरे मुझे फ़ायदा है, वो मैं आपको जब भी टो गार्ड लगेगा तभी मैं आपको दिखाऊंगा। और इस ये यहाँ पे यूज़ होने के बाद ये अभी ज़्यादा हो गया है ये साइड का पोर्शन। अभी फिर मैंने इस साइड से मैंने शुरुआत की है। तो आप ये लकड़ी का ये जो टुकड़ा है इससे आप दोनों तरफ से आप काम कर सकते हैं। अभी आ, ऐसे इस साइड में होने में बहुत टाइम है, लेकिन आ, अभी यहाँ पे मैं अभी यहाँ से मैं काम की शुरुआत करूँगा। तो ये मैं इसको पहले अभी ओपन कर देता हूँ। ये देखिए, ये जो लिक्विड है हिटेक्स का, ये बहुत ही पतला होता है। तो आप इसको ऐसे लीजिए और इसको आप अच्छी तरह से बंद कर दीजिए। और फिर जो भी डबल ब्लेड के लिए आप ये जो आपने बॉटम कट किया है इसको आप पहले लगाइए। सब जगह पे आप अच्छी तरह से आप इसको लगा दीजिए। आपको एक बात मैं बताना चाहता हूँ कि जब भी आप ये काम करेंगे तभी आपके जो कपड़े हैं उससे आप दूर ही ये काम कीजिए। एक बार आपके कपड़ों को ये अगर हीटेक्स लग गया तो फिर आपके कपड़ों को दाग लगेगा और वो जल्दी निकलेगा नहीं। तो आप जितना आप आ, कपड़ों से आ, दूर आप यूज़ करेंगे तो अच्छा होगा। वापस से मैं अभी ये लेता हूँ।
हाथ में मेरे ऑयल लगने की वजह से ये जो हिटेक्स है ये मेरे हाथों को स्टिक नहीं होगा, तो इसके लिए ऑयल लगाना बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके हाथों को। अभी ये देखिए, ये मैंने पूरी तरह से इसमें मैंने लगा दिया है, ये देखिए। अब इसको अच्छी तरह से लगा दीजिए। अभी ये हमारी डबल ए वॉरियर की बैट में लेता हूँ, वापस से थोड़ा सा। अभी आपको याद रखना है कि आपको बैट को भी वापस से ये हिटेक्स लगाना है बॉटम पे, साइड में भी आप लगाइए यहाँ पे, और आगे की तरफ में भी आप इसको लगाइए। तो ये आ, मैंने जो हीटेक्स है ये मैंने बैट को भी लगा दिया है अच्छी तरह से, और मैंने इस पट्टी को भी लगा दिया है। अभी जब भी आप इस पट्टी को हीटेक्स लगाएंगे और इसके बाद में आप इसको लगाएंगे, तभी जो पट्टी वाला जो हीटेक्स है वो थोड़ा सा सूख जाएगा, क्योंकि ये जो सॉल्यूशन है ये इतना फास्ट ड्राई होता है कि आपको ज़्यादा टाइम लेना नहीं है। अभी तुरंत मैं इसको बैट को लगा देता हूँ। तो लगाने के टाइम पे आपको बैट को ऐसे उल्टा करना है और इसको आपको प्रॉपर मिडलिंग करना है। आपको देखना है कि ये प्रॉपर जो पट्टी है ये प्रॉपर मिडल आ, आ जाए, तो ना यहाँ से ज़्यादा ना यहाँ से कम, तो अंदाज से आप ले सकते हैं इसको। आप थोड़ा सा आप हाथ से इसको दबाइए, थोड़ा सा हाथ से आपको इसको दबाना होगा। आप ये जो आगे का पोर्शन है यहाँ पे ये ओपन है, इसको अभी आपको दबाना नहीं है, आपको सिर्फ ये जो बॉटम है बस यहाँ पे आपको दबाना है, यहाँ पे इसको दबाना नहीं है आपको, बस यहाँ पे दबाना है अच्छी तरह से। अभी सीज़र का आप, आपको काम है, तो सीज़र से आपको यहाँ से ये कट करना है। इसके बाद में यहाँ से भी आपको कट करना है। अभी आपको ये जो आगे की साइड है इसको आपको दबाना है, प्रेस करना है।
आप हाथ से बिंदास कीजिए, क्योंकि ये जो हिटेक्स है ये आपको हाथ में चिपकेगा नहीं, क्योंकि आपके हाथों को ऑयल पूरा लगा हुआ है, तो इसकी वजह से ये मेरे हाथ को बिल्कुल नहीं स्टिक होगा। अभी आपको यहाँ से ये यहाँ पे दबा देना है। यहाँ का भी पोर्शन मैं आपको यहाँ से मैं दबा देता हूँ। अभी वापस आपको इस लकड़ी की ज़रूरत पड़ेगी। अभी जो ये जो हिटेक्स था ये जो जितना जम गया है तो इसकी मुझे यहाँ पे ज़रूरत है। ये देखिए, ये देखिए, तो ये हथौड़े की तरह आपको काम में आएगा। अभी ये जो पोर्शन है यहाँ पे जो रिमेनिंग पोर्शन है इसको हम लोग 5-10 मिनट के बाद कट करेंगे। आप अभी इस पोर्शन को कट नहीं करना है, क्योंकि ये जो पट्टी है ये सॉल्यूशन लगने के बाद ये गीली रहती है, तो इसको अभी जब भी मैं कट करूँगा तो ये प्रॉपर कट नहीं होगी, लेकिन जब ये हार्ड हो जाएगी एक 10-15 मिनट के बाद तभी मैं इसको कट करूँगा। तो अभी ये बॉटम यहाँ पे हो गया है इस बैट को, तो ये हमारी डबल ए वॉरियर की प्रो एडिशन बैट है। तो ये अभी मैंने अच्छी तरह से बॉटम कर दिया है। अभी यहाँ पे ये जो पोर्शन है इसको आपको एक 10-15 मिनट के बाद आपको इसको कट करना है और यहाँ से आप ऐसे कट कर दीजिए। तो ये हो गया आपका बॉटम प्रोटेक्शन। और ये बहुत ही सिंपल तरीका है, लेकिन आप ये सभी चीज़ों को ध्यान रखना है कि जो जो मैंने आपको चीज़ दिखाई, जैसे कि आपको कोकोनट ऑयल लेना है, फिर ये लकड़ी का टुकड़ा है और सीज़र है, फिर ओपनर है, तो ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए जब भी आप बॉटम प्रोटेक्ट करते हैं। ये अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो ज़रूर आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपको एक अगले वीडियो में एक नए टेक्निक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।